नमस्कार, मेरा नाम ब्रिज द्विवेदी है, आप देख रहे हैं Live Law. सेना में भर्ती के लिए सरकार की Agnipath योजना की वैधता को चुनौती देने वाले याचिकाओं को Supreme Court ने खारिज कर दिया है। Supreme Court ने Agnipath की वैधता को सही ठहराने वाले दिल्ली high court के फैसले को बरकरार रखा है। याचिकाओं में भारतीय सेना और वायुसेना के लिए शुरू की गई भर्ती प्रक्रियाओं को पूरा करने के लिए निर्देश देने की मांग की गई थी। बता दें, भर्ती प्रक्रिया जून 2022 में Agnipath योजना की घोषणा के बाद बंद कर दी गई थी। Chief justice of India D Y Chandrachud, justice P S Narasimha और जस्टिस जे बी पारदीवाला की बेंच ने मामले की सुनवाई की। याचिका खारिज करते हुए कहा कि उम्मीदवारों के पास भर्ती प्रक्रिया को पूरा करने का कोई निहित अधिकार नहीं है। सीजेआई ने आगे कहा, इसमें हस्तक्षेप करने के लिए कुछ भी नहीं है, यह सार्वजनिक रोजगार का मामला है, कॉन्ट्रैक्ट का नहीं। याचिकाकर्ताओं की ओर से पेश एडवोकेट अर्नब मुखर्जी ने कहा कि वो इस योजना को चुनौती नहीं दे रहे हैं। याचिका में भारतीय सेना और वायुसेना के लिए पहले अधिसूचित भर्ती प्रक्रियाओं को पूरा करने की मांग की गई है। आगे कहा कि केंद्र सरकार ने कोविड का हवाला देते हुए कई बार परीक्षा स्थगित की और जून में अचानक Agnipath योजना की घोषणा की गई। परीक्षाएं कभी रद्द नहीं की गई और केवल स्थगित की गई। इस पर chief justice of India D Y Chandrachud ने कहा कि उम्मीदवारों के पास भर्ती प्रक्रिया को पूरा करने का कोई निहित अधिकार नहीं है, ये स्कीम मनमानी नहीं है। वहीं Agnipath योजना के लागू होने से पहले भारतीय वायुसेना में भर्ती से संबंधित मामले में याचिकाकर्ताओं की ओर से सीनियर एडवोकेट प्रशांत भूषण पेश हुए। उन्होंने कहा कि याचिकाकर्ताओं को कई टेस्ट से गुजरने के बाद प्रोविजनल लिस्ट में रखा गया था। फिर एक साल तक वे कहते रहे कि अपॉइंटमेंट लेटर जारी किए जाएंगे, लेकिन टालते रहे। हम पूरी प्रक्रिया से गुजरे और फिर भी भर्ती नहीं हुई। तीन साल से वे इंतजार कर रहे हैं। इस याचिका पर Supreme Court सुनवाई के लिए तैयार हो गया है। Supreme Court 17 अप्रैल को सुनवाई करेगा। दरअसल फरवरी में दिल्ली high court ने Agnipath योजना को सही ठहराया था। योजना को चुनौती देने वाली याचिका खारिज कर दी थी। इसको चुनौती देते हुए Supreme Court में याचिकाएं दाखिल की गई थी। High court ने कहा था, जब तक सरकार के नीतिगत फैसले मनमाने, भेदभावपूर्ण या संविधान के किसी प्रावधान और कानून का उल्लंघन नहीं करते हैं, तब तक ये अदालत इस तरह के नीतिगत फैसलों पर सवाल नहीं उठा सकती। क्या है Agnipath scheme, ये भी जान लीजिए। Agnipath scheme की शुरुआत जून 2022 में हुई। स्कीम के तहत साढ़े सत्रह से तेईस वर्ष की आयु के लोग सशस्त्र बलों में शामिल होने के लिए आवेदन कर सकते हैं, जिनका कार्यकाल चार साल का होगा। ज्यादातर लोग चार साल की सेवा के बाद सर्विस से बाहर हो जाएंगे। केवल 25% को ही अगले 15 साल के लिए सेवा जारी रखने के लिए चुना जाएगा। योजना का देश भर में कड़ा विरोध हुआ था। इसी तरह की कानून से जुड़ी खबरें देखने के लिए Live Law को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करना ना भूलें।